लक्ष्मी बाई नाना मुझे भी बिटा लो ना ये मेरा हाथ है मैं क्यों बिठाओ नाना तो नीचे नाना तो उन पालो ना काका काका अरे अरे क्या हुआ मनु बेटी देखिए नाना हाथी पर सवार होकर घूमने जा रहे हैं मैं भी हाथी की सवारी करूंगी उन्हें रोके ना रे रे बेटी वो देख हाथी तो काफी आगे निकल गया है आप पकार ये तो हाथी को अभी वापस बुलाओ अभी बुलाओ अभी बुलाओ बेटी हाथी की सवारी तो राजा लोग करते हैं तू ठेरी गरीब रहमन की बेटी भला तेरे भाग्ये में हाथ कि सवारी कहा अच्छा ये बात है तो लगी शर्ट मैं आपको एक नहीं दस-दस हजार हातियों की सवारी करके दिखाऊंगी हां तेरे मुझ में घी शक्कर विटी ये थी लक्ष्मी बाई जिनका बच्पन का नाम था मनू मनू का जन्म 19 नवंबर 1835 में काशी के एक ब्रह्मन परिवार में हुआ था मनू जब छोटी थी तो इनकी माता भागीरती बाई का देहान थो गया पिता मोरोपंत ने इनका लालन पालन किया मनू ने रणविद्या, धनुष चलाना, बंदूग चलाना, अश्वा रोहन, कुष्टी, शिकार खेलना, नकली युद्ध करना, तथा व्यूहू की रचना करना भली प्रकार सीख लिया उस समय बाल विवाह के प्रथा थी, इसलिए मनू जब छोटी उमर की ही थी, तो उनका विवाह गंगा धर राओ के साथ हो गया विवाह के पश्चाद मनू का नाम लक्ष्मी बाई रखा गया लोगों ने जय जय कार की रानी के दर्शन के लिए दासियों ने रानी को घेर लिया तुम लोग कौन हो सरकार हम लोग तो आपकी दासिया है जी सरकार दासिया नहीं तुम लोग तो मेरी सख्या हो अपने अपने नाम तो बताओ मेरा नाम सुंधरी यह काशी बाई और यह सरकार मैं जूही हूं तु learnt को घुड़वारी आती हैं सुंधरी को तो घुड़वारी बहुत अच्छी आती है हम लोगों को भी आती है थोड़ी थोड़ी आती है अच्छा क्या तलवार कटार भी चला लेती हो नहीं मैं तुम्हें सब सिखाऊंगी कम से कम तुम अपनी रक्षा तो कर सको बचपन की सीखी रणविद्या राणी के बहुत काम आई राणी ने वीरांगनाओं की एक फौज तयार कर ली और राणी राज्य के सभी कामों में रुची लेने लगी कुछ समय बाद राणी के एक पुत्र पैदा हुआ पर कुछी दिनों के बाद उसकी मृत्य हो गई गंगाधर राव इस धक्के को सेह न सके और बीमार रहने लगे एक दिन गंगाधर राव ने राणी से कहा लक्षमी अब मैं अधिक दिनों तक जीवित नहीं रह पाऊंगा ऐसा ना कहें महाराज आप चल्दी ठीक हो जाएंगे तुम कुछ भी कहो लेकिन मेरी बात सत्य होगी मैं बेना पुत्र के नहीं मरना चाहता हूँ मैं किसी बालक को खोद लेना चाहता हूँ मुझे इसमें कोई आपत्ती नहीं है माराज अंग्रेजों ने जहांसी को अपने राजज में मिला लिया रानी को पेंशन दे दी गई इससे रानी खुश नहीं हुई 1857 में रानी ने सेना का संगठन किया और पहला युद्ध जहांसी के किले में हुआ रानी बहुत बहादुरी से लड़ी उन्हों में जियाजी राव सिंधिया और जनरल स्मित को हराया युद्ध के दौरान रानी ने अपने पुत्र दामुद राव को पीट से बाद हिया था अचानक रानी को गोली लगी और रानी कोई परवाह किये बिना लड़ती रही और सेनिको का होसला बढ़ाती रही चान पर ठेल जाओ सेनिको ये आजादी की लड़ाई है हम इसमें शहीद हो जाएंगे लेकिन पीछे नहीं होटेंगे हमारे भीतर देश भक्ति की आग जल रही है इस से हम पिसमतों को जुल्सा देंगे पर दुर्भाग्य से उनका नया घोड़ा नाला पार ना कर सका राणी जान गई कि अब युद्ध में जीतना कठिन है गिरते गिरते राणी ने अपने सहयोगी से कहा रामचंद तुमसे एक बात कह रही हूं हमारा ने शत्रू मेरे शरीर को हाथ ना लगाने पाए यह महारा ने यह यह मेरी अंते मिच्चा है चेह तुर्गे ने महारा ने यह रामचंद रानी के मृत शरीर को गंगा दास की कुटिया में ले गए गंगा दास ने मृत रानी के मूह में गंगा जल ढला अपनी अपनी कुटिया की घास फूस डाल कर रानी की चिता को आग लगा दी और इस तरहें रानी वीर गति को प्राप्त हुई